पूर्व ऊर्जा मंत्री रामवीर उपाध्याय के भाई व पूर्व एमएलसी Mukul upadhyaya को पार्टी विरोधी गतिविधियों में संलिप्त रहने के आरोप में बहुजन समाज पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। गोपनीय ढंग से कराई गई जांच में इसकी पुष्टि होने के बाद ये कार्रवाई की गई। मुकुल के निष्कासन की घोषणा अलीगढ़ मंडल के मुख्य जोन इंचार्ज रणवीर सिंह कश्यप व जिलाध्यक्ष तिलकराज यादव ने की। उनके अनुसार जिला इकाई ने Mukul upadhyaya के पार्टी में अनुशासनहीनता व पार्टी विरोधी गतिविधियों में लिप्त रहने की शिकायत हाईकमान से की थी। हाईकमान ने विभिन्न सूत्रों से छानबीन कराने के बाद Mukul upadhyaya को निष्कासित कर दिया। पदाधिकारियों के अनुसार मुकुल को पूर्व में कई बार चेतावनी दी गई थी, मगर उन्होंने कार्यशैली में सुधार नहीं किया। इससे पहले पार्टी ने पूर्व विधायक जमीर उल्लाह को भी बाहर का रास्ता दिखा दिया था। Mukul upadhyaya ने जिला अलीगढ़ की राजनीति में 2004 में कदम रखा था। चौधरी बिजेंद्र सिंह के लोकसभा चुनाव जीतने पर खाली हुई इगलास विधानसभा सीट पर उपचुनाव हुआ था। इसमें बहुजन समाज पार्टी प्रत्याशी Mukul upadhyaya ने रालोद के पूर्व विधायक चौधरी मलखान सिंह को हराकर पहली बार बहुजन समाज पार्टी का खाता खोला था। 2008 में सुनील सिंह को हराकर मुकुल एमएलसी बने थे। 2014 में मुकुल ने बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर ही गाजियाबाद लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा, मगर जीत नहीं पाए। उपाध्याय ने आरोप लगाया है कि उन्हें BSP से निकालने की साजिश उनके ही भाई व पूर्व कैबिनेट मंत्री रामवीर उपाध्याय ने की है। Mukul upadhyaya का आरोप है कि अलीगढ़ लोकसभा क्षेत्र से वो BSP के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते थे। इसके बदले में BSP की मुखिया मायावती ने उनसे 5 करोड़ रुपए मांगे थे। जब उन्होंने 5 करोड़ रुपए देने से मना कर दिया तो उनके भाई रामवीर उपाध्याय ने ही ये कहा कि अब मुकुल नहीं बल्कि उनकी पत्नी यानी कि सीमा उपाध्याय अलीगढ़ लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेगी। सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने अपने भाई रामवीर उपाध्याय को रावण की संज्ञा देते हुए कहा कि रामवीर उपाध्याय कभी ये नहीं चाहते थे कि उनका कद बढ़े और इसी के चलते उन्होंने ही ये पूरी साजिश रची है।